आदाब जैहिंज जै भारत, मैं महम्मद तौफिग, BTS News and TV चनल में आपका इस्तिखबाल करता हूँ, आईए देखते हैं आज की ताजा ख़बार थाना फाफा महुचे तौफिग, चार व्यक्तियों की तत्या के समन्द में जो विवेशना की प्रगती से तत्याये थे, उसके आधार पर आज इसका पुलासा किया गया है, जिसमें एक अभ्युक्त, पवन सरोज, ये दगवक 23 वर्ष का है, और ये सजाती है, मृतक पक्ष क जाती का है, इनके द्वारा लगातार लड़की को परेशान किया जा रहा था, मॉबाइल पर मैसे दिये जा रहे थे और लड़की द्वारा उसको एश्विकार किया जा रहा था, बार-बार उसको मना किया जा रहा था, अंतिम मैसेज के आधार पर और सर्कम्स्टेंशल योग से हत्या की गई थी, नाम के बारे में इनके द्वारा कुछ नाम बताये गए हैं, जो नाम बार-बार ये बदल बदल के बता रहे हैं, हत्या में जो शामिल अन्य लोग हैं, उनके बारे में भी विवेशना जा रही है, इनकी call details, DNA profiling उसके आदार पर अग्रिम कारवाई की जा रही है, जो अभी तक की नाम जद्गियां होई थी, उन नाम जद्गी में उनका आपस में एक छोटा विवाद केवन मृतक पक्ष के भाई से था, उसे लेकर अभी तक कोई एविडेंस आसा सामने नहीं आया है, कि उनके द्वारा हत्या की गई है, इस पर अभी भी तो इन्वेस्टिगेशन चलेगी, सभी कॉल रिकॉर्ड्स, डी एने के जो रिजल्ट साएं के उनके आधार पर आगे कारवाई की जब पुलिस को कैसे शक्तु है सर क्या आधार रहा पुलिस का पुलिस के द्वारा जब मृतका का मोबाईल देखा गया तो उसमें कुछ मे तो स्वेम के मोबाईल से उसमें मैसेज मिल गए उसने गौरी मैम नाम से बच्ची का नंबर सेव किया हुआ था और जो मृतका की आयू है उसके प्रमान हमें मृतका के मोबाईल से मिले हैं जिसमें जून 96 उसकी डेटा बड़ है जिससे जो पोक्सों की धाराएं है वो भी इसमें बलादकार की पुस्टी हो चुकी है इसमें जो निशान मिलें उसके पीवीखेरस पे निशान पाए गए है और जो अभी तक परिक्षन रिपोर्ट आई है उसमें यह से दुगा है कि बहा बलादकार हुआ है लेकिन कितने लोगों दोरा किया गया है इसके बारे रेडिकल ओपीनियन ली गई जो अभी जो पोस्मार्टम पैनल था उससे बातचीत की गई थी तो उनके द्वारा बताया गया कि जो इंजरीज हैं मैला के जो अंगों पर वो उसमें काफी सिमेट्री है जिससे लगता है कि जो आटने की मारने की जो क्या कारवाई की गई है उ उनके साथ रेड़ की पुष्टी नहीं होई क्या एक वेक्ति इस गजना को अंजाम दे सकता है और पकड़े गए वेक्ति के शरीर पर भी चोट के पतिवों के निशान है यह वेक्ति क्योंकि अनपढ़ है और एक तरपा प्यार खरता था उसे लेकर इस पर जब इसके शरी इनके कपड़े इनके जितने भी वह अल एविडेंस है उनको कलेक्ट कर हम एपिसल भेज रहे हैं और डी ने प्रोफाइलिंग के बाद यह मामला एक्तम क्लियर हो जाएगा ठीक, थैंक्य।